आगे Mathura और Kashi पर रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने कहा है कि जो मामला अदालत में विचाराधीन है, जो अदालत का फैसला हो उसे स्वीकार करना चाहिए।
मंदिर वहीं बनाएंगे, आपका बहुत बड़ा बयान था, बहुत बड़ी आपकी प्रॉमिस थी जो आपने जनता के सामने जो करके दिखाया।
पूरा हुआ।
एक और आपका नारा था, एक और आपका नारा है कि अभी तो ये झांकी है, Mathura Kashi बाकी है, तो इसको आप कैसे देखते हैं इस वक्त? क्या अगले, अगले कार्यकाल में इस पर भी इस पर भी काम आगे बढ़ाया जाएगा?
देखिए, आपने इलेक, आपने इलेक्शन मैनिफेस्टो की जो बात की थी, इलेक्शन मैनिफेस्टो में जो था वो हम लोगों ने किया है।
जी। जी, तो ये आएगा इलेक्शन मैनिफेस्टो में, इस पे आपका पर्सनल मत भी जानना चाहूंगा।
ना, इलेक्शन मैनिफेस्टो में क्या आएगा तो मैंने पहले ही बताया।
पर वैसे Mathura Kashi के बारे में आप लोग तो पहले से कटिबद्ध हैं कि आप ये करेंगे।
जिसमें बस यही मैं कहूंगा, इलेक्शन, इलेक्शन मैनिफेस्टो मामला सब जुडिस है, मामला सब जुडिस है।
जी। जी, अब तो ज्ञानवापी में
मुझे, मुझे लगता है कि फैसले की प्रतीक्षा करनी चाहिए।
तो उसके हिसाब से आगे बढ़ेंगे। एक चीज राजनाथ जी और कि Kashi और Mathura अपनी जगह पे है, पर यह सिलसिला कब तक चलेगा? कितने जगहों पे हम मंदिर बनाएंगे? क्या ये यहां पर खत्म होना चाहिए कोई एक जगह पे कि ये आगे बढ़ता चला जाएगा, इसमें हम ऐसे करते चले जाएंगे? मोहन भागवत जी ने भी कहा है कि Kashi और Mathura के बाद हिंदुओं को भी इस बात पर विचार करना चाहिए कि आगे कैसे देखना है, क्योंकि एक सेक्युलर कंट्री में हमको सब साथ में रहना है। तो इसका आपका अपना मत क्या है?
नहीं नहीं, भारत पंथ निरपेक्ष देश है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, इसमें किसी इस पर किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं Kashi Mathura के बारे में इसलिए मैं कुछ नहीं बोलना चाहूंगा क्योंकि मामला इस समय सब जुडिस है, अदालत में न्याय, अदालत के में विचाराधीन है। मैं समझता हूं अदालत के फैसले की हमको प्रतीक्षा करनी चाहिए। जो अदालत का फैसला होगा वह करेंगे,
जैसा राम मंदिर के।
हाँ, कोई संकोच नहीं है, अदालत का फैसला होगा करेंगे।
जी,
और आप भी हमारी बात से सहमत होंगे, कम से कम अदालत के फैसले को चाहे कोई भी सरकार हो उसे स्वीकार तो करना चाहिए।
बिल्कुल जी।
हाँ, करेंगे।
और ये पूरा इंटरव्यू आप जरूर देखें रात आठ बजे।
विकसित भारत के लिए 400 पार।